नमस्कार विद्यार्थियों, मैं कमलेश गुप्ता आपका स्वागत करती हूँ। बच्चों, हम कक्षा ग्यारह की पाठ्य पुस्तक अंतराल का भाग एक पढ़ रहे हैं। हमारा अध्याय एक चल रहा था बच्चों। यह जो एकांकी अंडे के छिलके मोहन राकेश के द्वारा लिखा गया था, हम इस अध्याय को पढ़ चुके हैं, इस एकांकी के बारे में जान चुके हैं। बच्चों, हमारी पाठ्य पुस्तक अंतराल में इससे संबंधित कुछ प्रश्न आए हैं, जिनमें से अभ्यास प्रश्न एक से तीन हम यहाँ करने का प्रयास करेंगे। तो देखो बच्चों, पहला प्रश्न है, अंडे के छिलके को जुराब में, कोट की जेब में या नाली में फेंकना बिल्कुल ठीक नहीं, इस पर अपनी राय लिखिए। देखो बच्चों, ये जो प्रश्न आया है कि अंडे के छिलके तुम घर वालों से छुपा करके जुराब में डाल लो, कोट की जेब में डाल लो या फिर नाली में पटक दो, बिल्कुल ठीक नहीं है ये बात। इस पर आपको अपनी राय देनी है। बच्चों, किस तरह राय देनी है वो मैं यहाँ आपको बताऊंगी। देखो बच्चों, जो भी कूड़ा कचरा हो, फिर वह चाहे फलों सब्जियों के छिलके हो या अंडे के छिलके हो, उन्हें घर के बाहर कचरा पात्र में डालना सही रहता है। यानी जो भी छिलका हो उसे किसमें डालना चाहिए? कचरा पात्र में। भारतीय पुरातन संस्कारों की वजह से आज भी बहुत से लोग अंडा खाना या उसे घर में लाना गलत मानते हैं। हमारी भारतीय जो सनातनी परंपरा है उसके अनुसार अंडे को खाना या उसे घर में लाना गलत है। हिंदू शाकाहारी परिवार अंडे को मांसाहारी समझते हैं। आपको सबको पता है, जो लोग शाकाहारी हैं, जो लोग आ, मतलब सनातनी धर्म के लोग हैं, जो अपनी संस्कृति को मानते हैं, वो अंडे को खाना मांसाहारी समझते हैं। यह उनकी मानसिकता है, उनकी सोच है, जिसे जबरन कोई भी नहीं बदल सकता। यानी जो कोई व्यक्ति शाकाहारी है, जो अंडे और अंडों को या लहसुन प्याज को इनको अच्छा नहीं समझते, हम ज़बरदस्ती उनको खाने के लिए उनको दबाव नहीं बना सकते। सभी की अपनी परंपरा होती है, अपनी सोच होती है, जिसके अनुसार खान पान, आचार व्यवहार तय किए जाते हैं। यानी हर परिवार के हिसाब से व्यक्ति अपना खान पान, अपना आचार व्यवहार तय व्यवहार तय करता है, अपने धर्म के अनुसार अपना खान पान तय करता है। हमारी राय में अंडे खाना या नहीं खाना अपनी सोच पर निर्भर होना चाहिए। यानी हम अपनी सोच रखें कि हमें खाने हैं या नहीं खाने, हम किसी वैसा किसी के साथ ज़बरदस्ती नहीं कर सकते। अगर खाते हैं और किसी कारणवश छिपाते हैं तो उसका कचरा अवश्य कचरा पात्र में डालना चाहिए। उसे किसी तरह छिपाकर गली में खुले स्थान पर नहीं डालना चाहिए। कचरा चाहे कैसा भी हो, उसे कभी भी खुले में नहीं डालना चाहिए, गली में, नाली में नहीं डालना चाहिए, हमेशा कचरे पात्र में डालना चाहिए। अगला प्रश्न है, अंडा खाना क्या कोई अपराध है? इस विषय पर निबंध लिखना है बच्चों। अंडा खाना अपराध है है या नहीं है, इस पे हमको एक निबंध लिखना है। देखो, हमारा भारत देश समन्वयशील देश माना जाता है। हमारा भारत देश समन्वयशील देश के साथ साथ एक धर्मनिरपेक्ष राज्य भी है। अन्य देशों की परंपरा व संस्कृति को सहज ही अपना लेता है, यानी सभी धर्मों को भी अपनाता है और सभी देशों की संस्कृति और जो परंपराएं उनको आसानी से अपना लेता है। किंतु यह भी उतना ही सत्य है कि प्रत्येक व्यक्ति की स्वतंत्रता उसके स्वयं के संस्कार व विचारों पर निर्भर करती है।
हर व्यक्ति अपने धर्म को मानने के लिए स्वतंत्र है, अपने विचारों को प्रकट करने के लिए स्वतंत्र है। किसी भी व्यक्ति के ऊपर किसी तरीके का धर्म के मामले में हो या खान पान के मामले में हो, आचार विहार व्यवहार के मामले में हो, कोई दबाव नहीं होता है। क्या खान पान, क्या तीज त्यौहार, क्या आचार विचार वह अपनाता है, यह उसके स्वयं पर निर्भर करता है, उसके ऊपर किसी तरीके का कोई दबाव नहीं डाला जाता है। आप देखो, अंडे खाना या नहीं खाना है, अंडा मांसाहारी है या शाकाहारी है, ये सब तर्क उत्पन्न करते हैं। देखो, अंडे को खाना है नहीं खाना है, अंडा मांसाहारी है, अंडे में जीव होता है नहीं होता है। कई लोग कहते हैं अंडा शाकाहारी होता है। जिस तरह दूध होता है उसी तरह अंडा होता है। हमारे एकांकी में भी यही आया है कि अंडे में जब तक जीव नहीं पड़ता अंडा शाकाहारी होता है। जैसी व्यक्ति की सोच की स्वतंत्रता होती है उतने ही तर्क उपस्थित करती है। यानी हम जितनी हम सबको अपनी अपनी सोच की स्वतंत्रता है, हम उतने ही तर्क उपस्थित यहाँ कर देंगे कि अंडा शाकाहारी है, अंडे को खाना चाहिए। क्यों? क्योंकि अंडा तो जैसे गाय है, गाय भी दूध देती है, गाय दूध देती है तो गाय का दूध भी तो पीते हो, फिर वो भी मांसाहारी होना चाहिए। तो जितनी मतलब स्वतंत्रता है उतने ही तर्क यहाँ पैदा हो सकते हैं। पुरातन परंपरा के लोग व बहुत सारे आधुनिक लोग आज भी अंडा नहीं खाते हैं, क्योंकि भारतीय अधिकतर भारतीय लोग हैं जो अंडा नहीं खाते हैं। अंडे खाने या नहीं खाने से कोई आधुनिक सोच वाला है और ना ही कोई पुरातन सोच वाला होता है। अंडा क्या है, एक खाने की चीज़ है। अब उसको कोई लोग शाकाहारी मानते हैं, कोई मांसाहारी मानते हैं, तो इसको मतलब खाने या नहीं खाने से सोच में कोई फर्क नहीं पड़ता कि आधुनिक सोच वाला तो इसको खा रहा है और पुरातन सोच वाला इसको नहीं खा रहा है। एकांकी में गोपाल श्याम दोनों भाई अंडे खाते हैं, किंतु पारिवारिक लिहाज की वजह से वो इसको छिपाते हैं। पारिवारिक लिहाज बड़े भाई का लिहाज है, उनकी जो माँ का लिहाज है, उसकी वजह से वो इस खाने को छिपाते हैं। परिवर्तनशीलता समय की आवश्यकता है, किंतु इसकी प्रक्रिया सने सने होती है, अतः अंडे खाना या नहीं खाना किसी भी अपराध की श्रेणी में नहीं आता है। अब देखो, यह लेखक जो है वो कहने कहना चाह रहे हैं परिवर्तनशीलता, समय परिवर्तनशील होता रहता है, परिस्थितियां सदैव बदलती रहती है और इसकी प्रक्रिया स्नेह स्नेह होती है, हर चीज़ एकदम से नहीं बदल जाती, धीरे धीरे बदलती है। अतः अंडे खाना या नहीं खाना किसी भी अपराध की श्रेणी में नहीं आता है। हमारा अगला प्रश्न है, पराया घर तो लगता ही है भाभी, अपनी भाभी भाई के कमरे में शाम को परायेपन का एहसास क्यों होता है? शाम जब अपने घर में घुसता है गैलरी से तो कमरे में जैसे ही झांकता है और झांकते ही भाभी भाभी की आवाज़ लगाता है, तो भाभी कहती है कि कोई पराया घर है क्या जो तुम इस तरह आवाज़ें लगा रहे हो, या तुम कोई पराये व्यक्ति हो, तो उसको घर पराया क्यों लगता है वो हम यहाँ देखेंगे। कमरे को खाली देखकर श्याम अपनी भाभी को आवाज़ देता है। वीणा कमरे में आती है, वह कहती है तुम्हें भी आकर इस तरह आवाज़ देने की जरूरत पड़ती है, इस तरह पुकार रहे हो जैसे किसी पराये घर में आए हो। श्याम जब आता है तो भाभी भाभी कह के पुकारता है।
उत्तर में श्याम कहता है, पराया घर तो लगता ही है भाभी, क्योंकि अब इस कमरे को देखकर तो मुझे ये पराया घर लग रहा है। क्यों? श्याम के भाई गोपाल की शादी नहीं हुई थी, जब वीणा उस घर में नहीं आई थी उससे पहले तो उस समय गोपाल का कमरा कैसा रहता था? अस्त व्यस्त रहता था। कमरे का सारा सामान बेतरतीब इधर उधर बिखरा पड़ा रहता था। जूतों को छोड़कर अन्य चीज़ें चारपाई अथवा मेज पर ही बिखरी रहती थी। यानी उसको शाम को कमरा पराया इसलिए लग रहा था, पहले तो पूरा कमरा अस्त व्यस्त रहता था, लेकिन आज वो कमरा बहुत सुव्यवस्थित है। शाम के कमरे का यही रूप हमेशा देखने को मिलता था। कैसा? अस्त व्यस्त रूप। उसके भाई के कमरे की वैसी ही दशा रहती थी जैसी कि आज भी श्याम के अपने कमरे की, जैसी श्याम के कमरे की शाम की सब चीज़ें फैली रहती है, वैसी गोपाल की फैली रहती थी। लेकिन वह आज वहाँ क्या है? आज वहाँ सब सुव्यवस्थित है। वहाँ प्रत्येक वस्तु अव्यवस्थित पड़ी रहती है। जब से गोपाल की शादी वीणा से हुई है तभी से कमरे का स्वरूप बदल गया। वीणा ने उसे बदल दिया। वीणा जो कि श्याम की पत्नी है, नई शादी हो क्या है, उन्होंने इस कमरे का पूरा दृश्य, पूरा स्वरूप ही बदल दिया है और हर चीज़ अपने निर्धारित स्थान पर रखी हुई मिलती है। कुछ भी अव्यवस्थित तरीके से इधर उधर बिखरा हुआ नहीं है। गोपाल की मेज़ की तो दशा ही बदल गई है। गोपाल की जो मेज़ थी जो हमेशा फैली रहती थी उसकी तो बिल्कुल ही दशा बदल गई है। वह ऐसे चमकती है जैसे अभी अभी पॉलिश करके आई हो, मतलब वीणा उसको साफ सुथरा करके रखती है। कमरे का एक ही कोना गोपाल के पुराने कमरे जैसा लगता है, जहाँ अब भी खूंटी पर कोट और पैंट लटके हुए दिखाई देते हैं। यानी कमरे का एक कोना है वो आज भी गोपाल का कोना दिखाई देता है, गोपाल के पुराने कमरे जैसा, क्योंकि वहाँ खूंटी पर क्या है, गोपाल के कोट पैंट लटके हुए हैं। कमरे का पुराना अव्यवस्थित स्वरूप श्याम को अपना लगता था। क्यों लगता था? क्योंकि बहुत लंबे टाइम से देखता आ रहा है कि गोपाल का कमरा मेरे कमरे की तरह यानी श्याम के कमरे की तरह फैला रहता, तो वो उसको अपना लगता था। उसका सदा से ही उसी स्वरूप से परिचय था। उसने सदा से गोपाल का कमरा फैला हुआ देखा था और आज भी वो अपना कमरा फैला करके रखता है। उसने आराम से ही कमरे में सामान को जगह जगह बिखरा देखा था। अब वीणा ने करीने से सब चीज़ों को रखा है, कोई सामान इधर उधर बिखरा नहीं है। वह सुसज्जित तथा साफ सुथरा दिखाई देता है। कमरे का यह नया रूप शाम को अपरिचित तथा पराया सा लगता है और उसमें घुसने का उसमें साहस नहीं होता। किसमें? यानी गोपाल और वीणा के कमरे में घुसने का अब शाम का साहस नहीं होता, क्योंकि वो कमरा जो पहले फैला रहता था उसे अपनापन सा लगता था उस कमरे में, लेकिन आज साफ सुथरा सुव्यवस्थित करीने से जहाँ सारी चीज़ें रखी हुई है वहाँ देख करके शाम का घुसने का बिल्कुल भी साहस नहीं होता। तो देखो बच्चों, ये जो तीन अभ्यास प्रश्न हमने आज किए, आप इनको लिखने का प्रयास कीजिए और लिख करके याद करने का भी प्रयास कीजिए। आगे के जो प्रश्न हैं उसे हम अगली कक्षा में करेंगे। तब तक के लिए धन्यवाद बच्चों।